हाय एंड हेलो एवरीवन तो बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताने चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पे जो आयुष के प्राइवेट कॉलेजेस हैं, जिसमें 15 परसेंट कोटा होता है हमारा नॉन डोमिसाइल बच्चों के लिए, उनके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है? उनके रजिस्ट्रेशन कब से हो रहे हैं, अलॉटमेंट लिस्ट कब आएगी, उनको कब तक एडमिशन लेना है, ये सब मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। उनका पूरा का पूरा शेड्यूल आ चुका है, ठीक है? तो ये छत्तीसगढ़ के बच्चों के लिए नहीं है, छत्तीसगढ़ से बाहर वाले बच्चों के लिए जिनके पास छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल नहीं है। वो हमारे यहाँ पे जो प्राइवेट कॉलेज हैं, जैसे हमारे यहाँ पे बीएमएस के चार प्राइवेट कॉलेज हैं, है ना, और BHMS का एक प्राइवेट कॉलेज है और BNYS कोर्स के लिए भी एक प्राइवेट कॉलेज है। <clears throat> तो उसमें जो 15 परसेंट सीट्स रिजर्व होती है वो नॉन डोमिसाइल बच्चों के लिए होती है, ठीक है। 85 परसेंट जो होती है वो हमारे छत्तीसगढ़ के बच्चों के लिए रिजर्व होती है, ठीक है। तो उसकी काउंसलिंग शेड्यूल आ चुका है, वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। <clears throat> और इसकी सभी इंफॉर्मेशन आपको G A C Raipur C G dot I N पे मिल जाएगी, ठीक है। जी ए सी का मतलब होता है यहाँ पे government Ayurvedic college Raipur, C G मतलब छत्तीसगढ़ डॉट I N पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वहाँ पे जाके आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन अपना करवा सकते हो। और इनकी पूरी काउंसलिंग ऑनलाइन मोड में होती है। जैसे हमारी जो स्टेट की है वो तो ऑफलाइन मोड में होती है, रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन होती है, लेकिन बाकी काउंसलिंग ऑफलाइन होती है। लेकिन अदर स्टेट बच्चों के लिए, अदर डोमिसाइल मतलब अदर स्टेट के जो बच्चे हैं, नॉन डोमिसाइल जो बच्चे होते हैं, उनकी पूरी की पूरी जो काउंसलिंग होती है वो ऑनलाइन होती है। तो उनके जो रजिस्ट्रेशन की डेट है वो क्या है, वो 12 फरवरी से लेके 21 फरवरी के बीच में अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद 25 फरवरी को अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। तो किन किन बच्चों को कॉलेज मिला ये वाली लिस्ट आ जाएगी। फिर आप 4 मार्च तक आपको जिस कॉलेज में अलॉटमेंट मिला है, आपको जो कॉलेज मिल चुका है, है ना, उसमें आप 4 मार्च तक एडमिशन ले सकते हैं। मतलब 4 मार्च के पहले आपको एडमिशन लेना होगा। फिर 8 मार्च को ये लोग ये बताएँगे कि कितनी अभी वैकेंट सीट्स हमारे पास हैं। इसका सीट मैट्रिक्स भी इन्होंने अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर लिया, आप देख सकते हैं। ये 8 तारीख को हम ये बता देंगे कि फर्स्ट अलॉटमेंट लिस्ट के बाद फर्स्ट मतलब आपने एडमिशन ले लिए हैं तो कितने बच्चों ने एडमिशन ले लिया और अब कितनी वैकेंट सीट बची हुई है। उसके बाद 9 फरवरी को ये, नहीं सॉरी 9 मार्च को ये लोग सेकंड अलॉटमेंट लिस्ट जारी करेंगे, जिसमें जितनी भी सीट्स वैकेंट होगी उन पे भी बच्चों को एडमिशन दे दिया जाएगा। और फिर उन बच्चों को 16 मार्च के पहले तक एडमिशन लेना है, जो भी उनको कॉलेज अलॉट होगा उसमें, ठीक है। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन है। अगर इसके बाद भी सीट्स वैकेंट रह जाती हैं तो हमारे स्टेट के बच्चों को दे दी जाती है, मतलब वो जो हमारा 85% का कोटा है उसमें वो सीट्स आ जाती है। अगर वैकेंट रह जाती है तो, और नहीं रहती है तो फिर अच्छी बात है, वो हमारे पास 85% तो है ही। या अदर स्टेट वालों को कितना मिलता है, 15% मिलता है, वो भी प्राइवेट में मिलता है, गवर्नमेंट में नहीं मिलता। गवर्नमेंट में तो आपको पता है ऑल इंडिया का 15% होता है और अपनी स्टेट का 85% होता है, ठीक है। तो यही इन्फॉर्मेशन मुझे इस वीडियो के माध्यम से देनी थी। चलो टाटा बाय बाय।